हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप लोग। आज हम बात करने वाले हैं कि स्विगी बेटर है या zomato. जैसा कि कई लोगों ने पूछा है कि अगर मुझे ज्वाइन करना है food delivery में तो हम क्या ज्वाइन करें, स्विगी या zomato, हमारे लिए फ़ायदेमंद क्या रहेगा, किसमें मैं सबसे ज़्यादा अर्न कर सकता हूँ कम टाइम में। या फिर कुछ स्टूडेंट भी हैं जो पूछ रहे थे कि पार्ट टाइम जॉब करनी है। मैं प्रेफर करूँगा कि आप अपने हिसाब से या अपने एरिया में काम करें, तो वहाँ पे चाहे स्विगी मिल जाए चाहे zomato मिल जाए, दोनों में पैसे लगभग सेम ही हैं। और एक तरह से देखा जाए तो zomato ज़्यादा अच्छा है अगर पार्ट टाइम ही करना है। अगर फुल टाइम करना है तो उसके लिए स्विगी ज़्यादा बेटर है, क्योंकि स्विगी देता है आपको वीकली और मंथली इंसेंटिव, जिसमें कि आप जितने ज़्यादा ऑर्डर करेंगे उतना ज़्यादा आपको वीकली इंसेंटिव मिलेगा। और जो zomato है वो आपका डेली भी देता है और वीकली भी देता है, क्योंकि zomato में आपको मिलता है per day incentive, daily incentive full day का भी होता है और डिनर पीक का भी होता है, कि आप केवल शाम को काम करिए और उसका अलग से इंसेंटिव ले जाइए। तो मैं आपको स्क्रीन पे कुछ स्विगी के ऑर्डर पहले दिखाता हूँ, उसके बारे में उसके डिस्टेंस के हिसाब से उसके पैसे दिखाता हूँ कि कितने डिस्टेंस पे स्विगी कितना रुपए देती है। तो स्क्रीन पे ये कुछ ऑर्डर हैं, 4 ऑर्डर, जिसमें पहला ऑर्डर है 64 रुपीज़ का। तो इसकी टोटल डिस्टेंस है 8.5 किलोमीटर और इसको डिलीवर करने में 42 मिनट्स लगे हैं। दूसरा ऑर्डर 27 रुपये का है, जिसकी डिस्टेंस है टोटल 5 किलोमीटर और इसको डिलीवर करने में 14 मिनट लगे हैं। तीसरा ऑर्डर 55 रुपये का है, इसकी डिस्टेंस है 10 किलोमीटर। और जो चौथा ऑर्डर है यह है 34 रुपीज़ का और इसको डिलीवर करने में 20 मिनट लगे हैं और डिस्टेंस है इसकी 6.5 किलोमीटर। तो ये 4 ऑर्डर एग्जाम्पल के तौर पर मैंने लिया है रैंडम, ना तो ये सीक्वेंस है और ना ही कोई इनकी टाइमिंग फिक्स है, जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं कि ये सीरियल से नहीं है और लेकिन ऑर्डर सेम डे के हैं। अब zomato की बात करते हैं तो zomato में अगर आप 3.5 किलोमीटर जाते हैं तो उसका 20 रुपीज़ मिलता है। और दूसरा ऑर्डर है ये है 5 किलोमीटर का, इसके 30 रुपये मिले हैं। तीसरा ऑर्डर है 4.5 किलोमीटर का, इसके भी 30 रुपये मिले हैं। और चौथा 11.5 किलोमीटर का है, उसका 55 रुपये मिला है। और पांचवा है 12.5 किलोमीटर, सॉरी 11.5 किलोमीटर, इसका भी 56 रुपये मिला है। और लास्ट ऑर्डर है 8.5 किलोमीटर, इसका 45 रुपये मिला है। और ये ऑर्डर 8 बजे के बाद के हैं, तो जो 20 प्लस इनकम है या earning जो है उसमें 10 रुपये इंसेंटिव भी जुड़ा हुआ है, क्योंकि शाम को 8 बजे से सर्ज पे लग जाता है कि अगर 8 बजे के आप बाद काम करते हैं तो उसको पर ऑर्डर 10 रुपीज़ एक्स्ट्रा मिलते हैं, या उसके बाद 10 रुपये एक्स्ट्रा मिलते हैं आपको अगर आप 8 बजे के बाद करते हैं। और अगर 12 बजे के बाद करते हैं तो कभी कभी 20 हो जाता है, वरना 10 ही रहता है रेगुलर। 8 से सुबह 3 बजे तक 10 रुपीज़ पर ऑर्डर एक्स्ट्रा रहता है zomato में। स्विगी में क्या रहता है, 11 बजे के बाद, स्विगी में 11 बजे के बाद 10 रुपये ऑर्डर एक्स्ट्रा रहता है। अब बात करते हैं इंसेंटिव के बारे में कि कितना इंसेंटिव मिलता है पर डे या वीकली। तो zomato की बात करते हैं सबसे पहले। तो अगर आप फुल डे काम करते हैं, डेली टारगेट होता है इसमें कि आप 240 रुपये का काम करते हैं तो 110 रुपये आपको इंसेंटिव दिया जाएगा डेली के बेसिस पे। इसमें आपका डेली टारगेट है दोपहर में 12 बजे से शाम को 12 बजे के बीच में। अगर आप 240 रुपये काम करते हैं तो आपको 110 एक्स्ट्रा मिलता है। और अगर 350 का काम करते हैं तो 160 मिलेगा, और अगर 450 का काम करते हैं तो 220 रुपये एक्स्ट्रा दिए जाएंगे। उसके बाद वीकली होता है कि 825 रुपये का अगर काम करते हैं तो आपको 300 रुपये एक्स्ट्रा दिया जाएगा। और वीक ये मंडे टू संडे चलता है और वेडनेसडे को इसकी सैलरी आती है, या जितना आप वीकली काम करते हैं वेडनेसडे को आपको उसका पे आउट मिलता है। और डिनर का जो इंसेंटिव रहता है वो कुछ इस तरह से है कि आपको 7 से 12 के बीच में ऑर्डर करने होते हैं। अगर आप 7 से 12 के बीच में 160 का काम कर लेते हैं तो आपको 70 रुपये एक्स्ट्रा मिलते हैं इंसेंटिव के रूप में। और इसके बीच में आप एक भी ऑर्डर कैंसिल नहीं करवा सकते हैं और 0 order food not delivered चाहिए, 0 कैंसिलेशन चाहिए, एक डिनायल एक्सेप्टेबल है। अगर आप एक से ज़्यादा ऑर्डर डिनायल करते हैं तो आपको इंसेंटिव नहीं दिया जाएगा। तो अगर पार्ट टाइम करते हैं तो आपके लिए सही है कि आप 7 से 12 के बीच में अगर 160 का काम कर लेते हैं तो आपको 70 रुपये का एक्स्ट्रा अमाउंट दिया जाएगा। तो 70 रुपये का आपका एक्सपेंसेस निकल आएगा जितना भी बाइक का आपका लगेगा। बाकी जो 160 रुपये का होगा वो आप अर्न कर सकते हैं। बाकी स्विगी में क्या है कि आपको डेली इंसेंटिव नहीं दिया जाता उसमें, वीकली होता है और मंथली होता है। वीकली होता है कि आप डेली काम करिए पूरे वीक, एक दिन छुट्टी ले सकते हैं वो भी बताकर। अगर एक वीक में आप 2500 का काम कर लेते हैं स्विगी में तो आपको 600 रुपये का बोनस दिया जाता है, तो आपका 3100 हो जाता है। ये मिनिमम होता है। उसके ऊपर होता है कि अगर आप 2800 का काम करते हैं तो आपको 800 दिए जाते हैं, कुछ इस तरह से रहता है। और ये चेंज भी होता रहता है टाइम टू टाइम। तो जिस टाइम आप कर रहे हैं तो उस टाइम पता नहीं आपके पास टाइम है कि नहीं है, या आप पूरे वीक खाली हैं या नहीं है। अगर आप पार्ट टाइम काम कर रहे हैं तो आपके लिए zomato बेटर रहेगा। बस zomato में ज्वाइनिंग फीस ज़्यादा है और स्विगी में ज्वाइनिंग फीस कम है। zomato में थोड़ा ऑर्डर भी कम मिलते हैं अगर हम compare करें स्विगी से तो, क्योंकि मैंने स्विगी और zomato दोनों में कर रखा है। जैसा कि आपने वीडियो देख ही लिया है, और अगर नहीं देखा है तो ज्वाइनिंग के वीडियो देख सकते हैं दोनों, स्विगी और zomato. और इससे रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन है तो आप मेरे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ पे पूछ सकते हैं अगर कोई भी क्वेश्चन है तो। Telegram की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। zomato में मिनिमम गारंटी भी होती है, फ्राइडे, सैटरडे और संडे। अगर आप शाम को 7 से 12 के बीच में 7 ऑर्डर कर लेते हैं तो आपका मिनिमम गारंटी 500 रुपये या 450 रुपये दिया जाता है। तो ये टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है। मिनिमम गारंटी 450 की इसमें चल रही है, कुछ दिन पहले तक 500 थी, और कुछ जो ऑफर होता है या कुछ स्पेशल संडे या सैटरडे पड़ता है तब आपको स्पेशल इंसेंटिव दिया जाता है, स्पेशल मिंजी दिया जाता है कि आप मिनिमम 7 से 12 लॉगिन रहिए और 7 ऑर्डर कर लीजिए तो आपको मिनिमम 500 रुपये कंपनी द्वारा पे किए जाते हैं। आप उसके अंदर चाहे जितने रुपए का काम करें, भले आपका 200 रुपये का काम हो, बस आपके 7 ऑर्डर हो जाने चाहिए। 7 ऑर्डर हो जाएं और 4 घंटे मिनिमम लॉगिन रहें। तो 7 से 12 5 घंटे का टाइमिंग होती है। तो 5 घंटे में अगर आप पहले कर लेते हैं 7 ऑर्डर तो अच्छी बात है, वरना आपको मिनिमम 7 ऑर्डर करने होंगे तभी आपको मिनिमम गारंटी 500 रुपये दिए जाएंगे, वरना आपको जितना आप अर्न करेंगे उतना ही मिलेगा। तो इस तरह से देखा जाए तो अगर पार्ट टाइम आप करना चाहते हैं तो उसके लिए zomato बेटर है, और अगर फुल टाइम करना चाहते हैं तो उसके लिए स्विगी भी बेटर है, क्योंकि स्विगी में ऑर्डर ज़्यादा है और उसमें भी मिनिमम होता है कि अगर आपकी शिफ्ट पार्ट टाइम वाली है तो अगर आप 4 घंटे लॉगिन रहते हैं पूरा पूरा 7 5 घंटे की शिफ्ट होती है पार्ट टाइम वालों की, तो अगर 5 घंटे आप लॉगिन रहते हैं, अगर आपको ऑर्डर नहीं दिया जाता है तो मिनिमम गारंटी 200 रुपये आपको कंपनी पे करेगी, आपका काम अगर नहीं हो पाता तो। वरना स्विगी 200 से ज़्यादा का करवाई देती है ताकि उसको मिनिमम गारंटी अपने पास से पे ना करना पड़े। उसमें कोई उसमें कोई रूल नहीं है, बस आपको अपने फुल टाइम लॉगिन रहना है। जितनी भी आईडी होती है, पार्ट टाइम वालों की 5 घंटे रहती है और फुल टाइम वालों की 10 घंटे रहती है। तो उस हिसाब से आपको पूरे टाइम लॉगिन रहना है और उसका मिनिमम गारंटी या जो मिनिमम अमाउंट होता है 200 रुपये का, वो आप उठा सकते हैं अगर आपके पार्ट टाइम आईडी है। अगर फुल टाइम आईडी है तो उसमें 400 रुपये होता है। अगर आप 4 घंटे पूरे 10 घंटे लॉगिन रहते हैं, अगर आपका काम नहीं हो पाता है 400 का, तो कंपनी आपको 400 रुपये पे करती है स्विगी में भी। तो यही डिफरेंस है और आपको जो अच्छा लगे आप ज्वाइन कर सकते हैं। स्विगी की ज्वाइनिंग फीस 500 रुपये है और zomato की 1150, zomato की 1250, 1550, 1650 चेंज होती रहती है टाइम टू टाइम। तो आप जिस टाइम ज्वाइन कर रहे हैं तो उस टाइम आप देख सकते हैं। मैंने 2 वीडियो बनाए हैं तो दोनों टाइम मतलब एक महीने का अंतर था। तो दोनों जब ज्वाइन कर रहा था तब 1800 था और मैंने जब ज्वाइन किया था तब 1500 था, 1500 या 1450 था। तो आप जब ज्वाइन करें तो एक बार चेक कर लें कि आपका ज्वाइनिंग फीस उस समय कितनी चल रही है, तो आप थोड़ा सा वेट भी कर सकते हैं। उसके बाद आप ज्वाइन कर लीजिए जब प्राइस कम हो जाए, या फिर आप कुछ दिन स्विगी कर सकते हैं, उसके बाद आप zomato में ज्वाइन हो सकते हैं, क्योंकि zomato की फ़ीस बहुत ही ज़्यादा है, 1500 रुपये। स्विगी केवल 500 रुपये लेती है। 2 टी शर्ट एक बैग दोनों देते हैं, स्विगी भी zomato भी। zomato आपकी घर बैठे ऑनलाइन आईडी बन जाती है, स्विगी के लिए आपको ऑफिस जाना होता है, तो वहीं पे आपकी आईडी बनेगी और आपको बैग और टी शर्ट दिया जाता है।